तो माइनक्राफ्ट के multiplayer फीचर के वजह से तुम किसी भी अपने दोस्त को इनवाइट कर सकते हो अपने वर्ल्ड में और उसके साथ खेल सकते हो। इसलिए आज की वाली वीडियो में मैं तुम्हें बताने वाला हूँ कैसे अपने pojav launcher में तुम multiplayer खेल सकते हो, वो भी अपने फ्रेंड्स के साथ बिना किसी server को इंस्टॉल किए हुए, वो सब कुछ आपके सिंगल प्लेयर वर्ल्ड में होने वाला है। तो मैंने इसके ऊपर पहले ही दो वीडियो बनाई है और उसमें मैंने बहुत सारे प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस किया है, लेकिन बहुत सारे डाउट्स अभी भी लोगों को रहते हैं, इसलिए मैंने इसके ऊपर एक तीसरी वीडियो बनाई जिसमें मैं आपके सारे के सारे डाउट्स क्लियर करूं और कोशिश करूं कि जैसे तैसे करके आपके एंड्रॉयड डिवाइसेस में भी ये multiplayer वर्क कर जाए। तो multiplayer खेलने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत है, सबसे पहले आईपी एड्रेस और दूसरा है होस्ट कोड। तो आईपी एड्रेस ढूंढने के लिए तो सबसे पहले आपको गूगल में जाना है और गूगल में सर्च करना है what's my IP address. Scroll करने के बाद यहाँ पर आपको आपका आईपी एड्रेस मिल जाएगा। इस आईपी एड्रेस को आपको अपने फ्रेंड को भेजना है। तो अब यहाँ पर कुछ लोगों की प्रॉब्लम आती है कि उनकी जो आईपी एड्रेस है बहुत लंबी है या फिर उसमें कुछ अल्फ़ाबेट्स लिखे रहते हैं। अगर आपका आईपी एड्रेस बहुत लंबा है तो आप उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप उसे सिंपल से यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आपके आईपी एड्रेस में अल्फ़ाबेट्स है तो उसमें आपको प्रॉब्लम हो सकती है। उसके लिए आपको अपना जो नेटवर्क है वो चेंज करना होगा। मतलब कि अगर आप अपने मोबाइल डेटा से यूज़ कर रहे हो तो आप अपने घर के कोई दूसरे फ़ोन से अपना हॉटस्पॉट लेके भी काम कर सकते हो, क्योंकि आपको नेटवर्क चेंज करनी पड़ेगी। वो अल्फ़ाबेट्स माइनक्राफ्ट में वो आईपी एड्रेस सपोर्ट नहीं करता है। तो अब आपको क्या करना है, इस आईपी एड्रेस को आपको अपने फ्रेंड को भेजना है और आपका आईपी एड्रेस का काम हो गया है। अब आपको होस्ट कोड ढूंढना है। होस्ट कोड ढूंढने के लिए आपको सबसे पहले अपना pojav launcher को ओपन करना है। उसके बाद कोई सा भी एक वर्जन सेलेक्ट करने के बाद आपको प्ले के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद जैसे ही आपका गेम ओपन हो, आपको अपना सिंगल प्लेयर एक वर्ल्ड क्रिएट करना है। वर्ल्ड क्रिएट करने के बाद यहाँ पर आपको एक बार बैक बटन क्लिक करना है। बैक बटन क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ओपन टू लैन के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ओपन टू लैन करने के बाद यहाँ पर आपका एक होस्ट कोड नीचे नज़र आएगा। इस होस्ट कोड को भी आपको अपने फ्रेंड को सेंड कर देना है। अब हम लोग अपने फ्रेंड के फ़ोन में हैं। अब आपको क्या करना है, अपने फ्रेंड के फ़ोन में आपको multiplayer के अंदर जाना है। प्रोसीड करने के बाद आपको यहाँ पर नीचे डायरेक्ट कनेक्शन लिखा हुआ है, उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आईपी एड्रेस लिखना है जो आपने अपने फ्रेंड को भेजा है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कॉलन देने के बाद यहाँ पर आपको अपना होस्ट कोड देना है। कोई भी स्पेस बार यहाँ पर नहीं आएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ज्वाइन के ऊपर क्लिक कर देना है। ज्वाइन करने के बाद यहाँ पर आपको एक एरर आएगा। इस एरर को आप इग्नोर करें, आप सिंपल से बैक टू लिस्ट करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको आप फ्रेंड का वर्ल्ड देखने को मिल जाएगा। आपको उसके ऊपर क्लिक करने के बाद ज्वाइन server के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका जो वर्ल्ड है वो कनेक्ट होने लगेगा और यहाँ आप देख सकते हैं आप आपका वर्ल्ड में कनेक्ट हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैं यहाँ पर अपने दोस्त के साथ multiplayer खेल रहा हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं हुई है। सो आशा आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like और चैनल को subscribe कर देना। अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे comment section में ज़रूर बताना। और मिलता हूँ आपसे नई और अगली वीडियो में। तब तक के लिए GOODBYE.